Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोलॉजी का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए बायोलॉजी सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था दोस्तों। हमने शुरुआत किया था चैप्टर नंबर टेन का Animal Tissue. आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, हमारा जो टॉपिक चल रहा था लेक्चर नंबर थ्री में वो है सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू। ठीक है, तो सपोर्टिंग कनेक्टिंग टिश्यू क्या होता है दोस्तों? There are generally two types of tissues which are use as a supporting connective tissue. एक होता है आपका कार्टिलेज, दूसरा होता है बोन्स। जैसे कि आपको पता है कनेक्टिंग टिश्यू जब भी वर्ड हम लोग सुनते हैं या फिर कनेक्टिव टिश्यू की अगर हम बात करें, यानी कि दो बोन्स को जोड़ने वाला काम जो करता है वो कार्टिलेज होता है, और बोन्स तो आपको पता है कि पूरे पूरे बॉडी में फैला होता है। तो हम शुरुआत करेंगे कार्टिलेज से। तो कार्टिलेज क्या होता है? It is a tough tissue which forms endoskeleton of the cartilaginous fishes like shark. ठीक है, जैसा कि आपने शार्क देखा होगा या फिर बहुत सारी मछलियों में देखा होगा, एक तरीके से जो उनका एंडोस्केलेटन जो होता है, यानी कि जो उनका बोन होता है ना, वो एक तरीके से किससे बना होता है? कार्टिलेज से बना होता है। तो इन शॉर्ट अगर हम बात करें, कार्टिलेज क्या होता है? एक तरीके का सॉफ्ट बोन होता है जो कि हमारे लिए सॉफ्ट होता है, लेकिन बहुत सारे फिशेस के लिए वो क्या है, उसका वो एंडोस्केलेटन होता है, जैसे कि शार्क मछली में होता है। ठीक है, and it is also widely distributed in the vertebrate animal, यानी कि जो हम जैसे एनिमल्स जो होते हैं जिसके पास वर्टिब्रल कॉलम होते हैं, कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं यहाँ पे भी वो फैले होते हैं। ओके, और ये जो कार्टिलेज होता है दोस्तों, in cartilage abundant matrix is delimited by a sheath of collagenous fibres, यानी कि क्या होता है दोस्तों, कोलाजन का फाइबर्स, कोलाजन फाइबर जैसे कि आपको पता है, तो इसमें बहुत सारे एबंडेंट मैट्रिक्स जो है प्रेजेंट होते हैं, उसका एक लेयर बनता है, और ये लेयर को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिकॉन्ड्रियम बोलते हैं। तो ये जो पेरिकॉन्ड्रियम जो होता है दोस्तों, इसमें जो एक तरीके से लेयर जो होता है कार्टिलेज का, वो यहाँ पे फैला होता है, और एक तरीके से बंडल शीथ जिसको बोलते हैं वो डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है। ठीक है, इसी को हम लोग पेरिकॉन्ड्रियम बोलते हैं। और इसके हिसाब से अगर बात किया जाए, यानी कि जो मैट्रिक्स है इसका, उसके हिसाब से बात किया जाए तो जो कार्टिलेज होते हैं वो जनरली चार टाइप के होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखोगे सबसे पहला हार्ड हाइलिन कार्टिलेज। तो हाइलिन कार्टिलेज क्या होता है, ये कार्टिलेज ऐसा होता है जिसमें जो पेरिकॉर्डियम जो होते हैं ना वो प्रेजेंट होते हैं नॉर्मली, तो और ये जो मैट्रिक्स होते हैं वो ब्लूइश व्हाइट कलर का होता है और जेल लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं इसके अंदर। ठीक है, ओके, और ये जो हाइलिन कार्टिलेज जो होते हैं ना, ये लगभग इलास्टिक होते हैं, यानी कि स्ट्रेचेबल होते हैं। जैसे कि आ, आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे आपको देखने मिलेंगे हमारे बॉडी में भी प्रेजेंट होते हैं, जो कि एक तरीके से बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। जैसे कि आपको पता है कि जो बड़े बड़े बोन्स होते हैं ना, उसके बीच में प्रेजेंट होते हैं, जो जॉइंट्स पे जो प्रेजेंट होते हैं वो होता है। फिर आपका एपिग्लॉटिस, जो आप खाना खाते हो तो वो आपके ट्रेकिया में ना चला जाए, तो वो फ्लैप जो होता है ना आपके लैरिंग्स में, ठीक है, और, और फैरिंग्स में भी होता है, रिब्स में होता है, ये सभी चीज़ क्या होता है, हाइलिन कार्टिलेज होता है। तो इन शॉर्ट यहाँ पे जैसे हम बोल सकते हैं कि हाइलिन कार्टिलेज क्या है, एक इलास्टिक मटेरियल से बना होता है, कॉम्प्रेसिबल होता है, यानी कि एक तरीके से आप बोल सकते हो एक्सपांडेबल होता है वो। और इसका नेचर ये रहता है कि it acts as a very good shock absorber, क्योंकि ऐसे जगह पे प्रेजेंट होता है जहाँ पे कुछ ना कुछ लाइक, uh, एक तरीके से मूवमेंट चलता रहता है, तो वो एक तरीके से जो भी झटका होता है, शॉक जिसको बोलते हैं, वो एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है एंड साथ ही में उसके वजह से फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है। तो it also provide flexibility and also reduces the friction. जहाँ पे भी प्रेजेंट रहेगा वहाँ पे फ्रिक्शन रिड्यूस करता है, खास करके बोन्स के आसपास, जहाँ पे भी दो बोन्स आपस में जुड़ते हैं यानी जॉइंट्स में, तो जॉइंट्स के बीच में कार्टिलेज पैड प्रेजेंट रहता है ताकि दोनों बोन्स के बीच में घर्षण ना हो, फ्रिक्शन ना हो, जिसके वजह से प्रॉब्लम हो, ठीक है। तो कार्टिलेज वहाँ पे प्रेजेंट रहता है। तो, अ, जनरली यहाँ पे दिया भी है, it is present at the end of long bones, जो बड़े बड़े बोन्स होते हैं उसके एंड में, जॉइंट्स में, एपिग्लोटिस जैसे मैंने बताया ट्रेकिया में होता है, रिब्स में एंड लैरिंग्स में भी प्रेजेंट रहता है ये वाला टाइप का cartilage, cartilage, hyaline cartilage. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ आपको ये हाइलिन कार्टिलेज क्या होता है ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, अ, दूसरा टाइप का जो, अ, कार्टिलेज है वो है इलास्टिक कार्टिलेज। तो इलास्टिक कार्टिलेज की अगर बात करें तो इसमें पेरिकॉन्ड्रियम जो होता है वो इसमें प्रेजेंट रहता है अगेन, और ये मैट्रिक्स जो होते हैं इसके अंदर, इसके अंदर मैट्रिक्स के अंदर इलास्टिक फाइबर्स कंटेन रहते हैं एंड ये साथ में क्या करता है, it give support and maintain the shape of the body part, यानी कि जो भी बॉडी पार्ट होता है उसको एक तरीके से शेप देता है, सपोर्ट देता है और एक तरीके से मेंटेन करने में हेल्प करता है। और कहाँ प्रेजेंट रहता है, it is present in the ear lobe. आपका जो कान है ना दोस्तों, आपको कान को अभी टच करो, अपने कान को आप टच करो तो कैसे लगेगा, तो वो दोस्तों आपको लगता है कि वो स्किन है, लेकिन वो स्किन नहीं होता है, वो एक तरीके से बोन है। लेकिन कौन सा बोन है, ये आपका सॉफ्ट बोन है जिसको हम लोग कार्टिलेज बोलते हैं और वो इलास्टिक कार्टिलेज की कैटेगरी में आता है। तो आपके कान के बाहर जो भी आपको दिखता है दैट इज ईयर लोब, वो आपका इलास्टिक कार्टिलेज से बना है। फिर नोज़ का टिप जो होता है, आगे का पोर्शन नोज़ का दिख रहा है दोस्तों, ये भी क्या होता है एक तरीके से वो होता है आपका कार्टिलेज, सॉफ्ट बोन जिसको बोलते हैं। आपने चिकन वगैरह कभी खाया होगा दोस्तों, तो वहाँ पे भी आपने महसूस किया होगा कि कुछ ऐसे, अ, बोन्स आते हैं जो चबाने में एकदम क्रंची लगते हैं, तो that is nothing but, uh, cartilage, और वो भी कौन सा इलास्टिक, अ, कार्टिलेज होता है। उम्मीद करता हूँ कि आप समझ पा रहे होंगे कि क्या होता है इलास्टिक कार्टिलेज। नेक्स्ट बात करेंगे जो कि है फाइब्रो कार्टिलेज। तो फाइब्रो कार्टिलेज में क्या होता है कि जो ये पेरिकॉन्ड्रियम जो था इसमें ये एब्सेंट होता है, ठीक है ना, फाइब्रो कार्टिलेज में, और ये बहुत ही मोस्ट रिजिड, रिजिड यानी कि कड़क जो होता है, ठोस जो होता है ना, कड़क, तो रिजिड कार्टिलेज माना जाता है। और ये मेंटेन करता है पोजीशन ऑफ द वर्टिब्रे। हमारा जो वर्टिब्रल कॉलम रहता है ना, जो हमारा रीढ़ की हड्डी है पूरा, तो उसको मेंटेन करने के लिए, उसका पोजीशन मेंटेन करने के लिए यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल कौन है, फाइब्रो कार्टिलेज। और ये इंटरवर्टिब्रल जो डिस्क होते हैं ना हमारे, एक वर्टिब्रल के कॉलम के बीच में जो गैप्स होते हैं, जो डिस्क होते हैं ना, तो उसके बीच में ये प्रेजेंट रहता है फाइब्रोकार्टिलेज, ताकि उसको बैलेंस करने में और मेंटेन करने में, उसका शेप को, उसके पॉस्चर को मेंटेन करने के लिए काम आता है। क्लियर दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि टाइप्स ऑफ कार्टिलेज आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे बोन के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो बोन क्या होता है? बोन इज नथिंग बट एक ऐसा हार्ड मटेरियल होता है, जैसे कि आपने कार्टिलेज पढ़ा तो वो सॉफ्ट बोन था, वैसे ये बोन जो है ये एग्जैक्टली हार्ड मटेरियल है जो कि कैरेक्टराइज होता है एक हार्ड मैट्रिक्स से, यानी इसका जो लेयर है, जो मैट्रिक्स इसके अंदर जो प्रेजेंट है, ये बहुत ही हार्ड है। एंड क्यों हार्ड है? बिकॉज उसके अंदर ओसिन प्रेजेंट होता है जो कि एक मिनरल सॉल्ट से बनता है, जिसका नाम है हाइड्रोक्सी एपेटाइट, और इसका फॉर्मूला होता है C A ten P O four six O H twice. तो ये इसका फॉर्मूला, ये भी एग्जाम में पूछ सकता है, जो उसको लर्न कर लेना दोस्तों। तो ये मिनरल सॉल्ट जो हाइड्रोक्सी एपेटाइट जो है, ये ओसिन जिससे बनता है, यही हमारे बोन को बनाता है, यानी कि बोन का स्ट्रक्चर इसी प्रकार है। लोग बोलते हैं ना कि बोन में कैल्शियम प्रेजेंट होता है, तो नॉर्मली अगर बात बोलूँ तो आपको कैल्शियम हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, इसके अंदर कैल्शियम के साथ आप देखोगे तो फॉस्फेट ग्रुप और ऑक्सीजन हाइड्रोक्सी ग्रुप भी प्रेजेंट है, जिसका नाम पूरा मिला के हो जा रहा है हाइड्रोक्सी एपेटाइट। यानी कि इन शॉर्ट आप बोलोगे कि सिर्फ कैल्शियम से नहीं बनता है बोन, बहुत सारे इसके अंदर एसेंशियल मिनरल सॉल्ट्स प्रेजेंट है। और इसका जो मैट्रिक्स होता है it is arrange in the form of the concentric layers, ठीक है ना। बहुत सारे कॉन्सेंट्रिक लेयर्स जैसे सर्कल्स में होते हैं उस प्रकार कॉन्सेंट्रिक लेयर्स में अरेंज होते हैं, जिसको लेमेले कहा जाता है, जिसके अंदर फ्लूइड फील्ड होते हैं कैविटीज़ के बीच में, जिसको लैक्यूने भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो लेमेले के अंदर जिसके अंदर फ्लूइड जो प्रेजेंट होते हैं वो कैविटी के अंदर, वो फ्लूइड का नाम क्या है दोस्तों यहाँ पे कैविटी के अंदर, जिसका नाम है लैक्यूने। और ये छोटे छोटे लैक्यूने जो होते हैं ना, इसके अंदर हर एक के अंदर फाइन कैनाल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि रेडिएट होते हैं हर एक लैक्यूना से, जिसको कैने कैनलिकुली बोलते हैं, ठीक है। तो कैनलिकुली के आ, उसको बोलते हैं हम लोग। एंड ये जो लैक्यूने जो होता है, ठीक है ना, इसमें ऑस्टियोब्लास्ट की अगर बात करें तो इसमें एक्टिव बोन सेल्स और ऑस्टियोसाइट्स जो है वो यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं, और इनएक्टिव बोन सेल्स और ऑस्टियो जो होता है दोस्तों ऑस्टियोक्लास्ट जो होता है वो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे कि जो मैमलियन बोन्स होते हैं, यानी कि जो मैमल्स होते हैं ना, जो बड़े बड़े स्तनधारी जीव होते हैं, ठीक है ना, जो मैमल्स जैसे ह्यूमन बीइंग, बड़े जानवर हो गए, ये मैमलियंस का बोन्स की अगर बात करें इसके अंदर क्या होता है, पेक्यूलियन हार्वेशियन सिस्टम प्रेजेंट होता है। और ये जो हार्वेशियन कैनल सिस्टम जो होता है इसमें क्या होता है, आर्टरीज, वेन्स और नर्व्स भी साथ में प्रेजेंट होते हैं। और according to the presence of matrix इसकी अगर बात किया जाए तो जनरली बोन्स दो टाइप में हिस्से में डिवाइड होते हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर। एक होता है स्पॉन्जी बोन्स, तो स्पॉन्जी बोन्स में क्या होता है कि जो हार्बोशियम सिस्टम जो होता है वो एब्सेंट होता है, और दूसरा होता है कॉम्पैक्ट बोन, और इसमें मैट्रिक्स जो होता है हार्वेशियन सिस्टम शो करता है, जिसके बीच में कोई भी स्पेस लेमेले के बीच में प्रेजेंट नहीं होता है। क्लियर दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। And next and last but not the least जो कि है fluid connective tissue. तो ये तो अभी हमने देखा जहाँ पे जो आपका कनेक्टिव टिश्यू था, ठीक है, ये भी वैसे ही है fluid connective tissue है, यानी कि एक फ्लूइड है जो कि पूरे के पूरे आ, हमारे बॉडी को कनेक्ट करके रखता है, fluid connective tissue, जिसका वैस्कुलर भी बोलते हैं, वैस्कुलर टिश्यूज भी बोलते हैं। तो जनरली दो चीज़ होता है, एक होता है ब्लड हमारा खून, दूसरा होता है लिम्फ, लिम्फोसाइट्स। तो ये दो चीज़ होते हैं fluid connective tissue में जो हमारे पूरे बॉडी के अंदर फ्लो होते हैं और पूरे बॉडी को जोड़ के रखते हैं, और जो भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स, ऑक्सीजन जो भी चीज़ होते हैं उसको ट्रांसपोर्ट करते थे। लेकिन दोस्तों ये चीज़ ना आपको अभी इलेवंथ स्टैंडर्ड में नहीं पढ़ना है, क्योंकि ऑब्वियसली आपके सिलेबस में क्लियरली लिखा हुआ है कि ये जो पर्टिकुलर चीज़ है आप जब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जाओगे ना तो एक चैप्टर है इसके ऊपर, कंप्लीट चैप्टर है जिसका नाम है सर्कुलेशन, और ये सर्कुलेशन चैप्टर के अंदर ट्वेल्थ के अंदर जब जाओगे बायोलॉजी में तो आपको ये चीज़ पढ़ना रहेगा। दैट्स वाई आपके सिलेबस में बिल्कुल ही इसके बारे में दिया नहीं है, बस इतना बोला है fluid connective tissue क्या होता है, ब्लड एंड लिम्फ होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। तो आज का लेक्चर दोस्तों इसी के साथ समाप्त होता है, यहीं पर मैं स्टॉप करता हूँ। Thank you so much for watching this video and उम्मीद करता हूँ कि आज जो भी हमने टॉपिक आपके लिए सिखाया है, पढ़ाया है दोस्तों, आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। एक और लेक्चर लेकर आ जाऊँगा, नेक्स्ट लेक्चर फटाफट से लेकर आ जाऊँगा, जिसमें हम लोग आगे का जो पार्ट है उसको भी कवर कर देंगे एंड ये चैप्टर को भी फटाफट से कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना फ्रेंड्स, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.